नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह सोमवंशी।
नमस्कार, मैं हूं अमित पालित।
और इस वक्त की बड़ी खबर जान लीजिए, श्रद्धा मर्डर केस में दिल्ली पुलिस अभी भी सबूतों की तलाश में जुटी है। आफताब का आज एक बार फिर से पॉलीग्राफी टेस्ट किया जाना है।
और अभी अभी दिल्ली पुलिस की टीम तिहाड़ जेल से आफताब को लेकर FSL रोहिणी पहुंची थी और थोड़ी देर में ही आफताब का फिर पॉलीग्राफी टेस्ट किया जाएगा।
आफताब से अब तक करीब 40 सवाल पूछे जा चुके हैं, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे सवाल बाकी हैं जिनके जवाब अभी तक आफताब ने नहीं दिए हैं। पॉलीग्राफी टेस्ट में श्रद्धा की हत्या से संबंधित सवाल पूछे जाएंगे। पुलिस का सबसे अहम सवाल यह होगा कि श्रद्धा का सिर आखिर आफताब ने कहां फेंका है। अभी तक इसकी कोई जानकारी नहीं मिल पाई है, क्योंकि अभी तक श्रद्धा का सिर पुलिस तलाश करने के बावजूद बरामद नहीं कर पाई है।
जबकि जंगलों से मिले हड्डियों की जांच और डीएनए मिलान की रिपोर्ट अभी आनी बाकी है। आफताब के तीन पॉलीग्राफी टेस्ट हो चुके हैं। सबसे पहला टेस्ट 22 नवंबर को हुआ था, इसके बाद 24 और फिर 25 नवंबर को टेस्ट हुआ। आफताब से 40 सवाल पूछे जा चुके हैं और सभी टेस्ट पूरे होने के बाद आफताब का अब नार्को टेस्ट किया जाएगा।
नार्को टेस्ट के लिए तैयारियां लगभग अब पूरी हो चुकी हैं। माना यह भी जा रहा है कि अगले सोमवार को यानी 5 दिसंबर को आफताब का नार्को टेस्ट कराया जा सकता है। पुलिस ने इसके लिए पहले से तैयारी की है। आपको बता दें, पिछले तीन दिन पहले भी पॉलीग्राफी टेस्ट आफताब का कंडक्ट किया जा चुका है। इस दौरान आफताब हालांकि सहयोग नहीं कर रहा था, सवालों को घुमाता हुआ वो नजर आया था। अब तक 40 सवाल पूछे गए, लेकिन अभी भी कई ऐसे अहम सवाल हैं जिनके जवाब अभी आफताब से पुलिस को लेने हैं।
आफताब के पॉलीग्राफी टेस्ट की शुरुआत 22 नवंबर को हुई। पहले दिन आफताब से साढ़े आठ घंटे पूछताछ हुई। 24 नवंबर को दूसरे दिन टेस्ट हुआ और उस दिन आठ घंटे तक आफताब से सवाल किए गए। अगले ही दिन यानी कि 25 नवंबर को तीसरे दिन सवाल जवाब हुआ, जो कि करीब तीन घंटे तक चला और ऐसे में आज पॉलीग्राफी टेस्ट को कंप्लीट किया जा सकता है।
बिल्कुल, तो देखिए अब इस पूरे मामले को लेकर आज देखना अहम होगा कि आज कितने सवाल होंगे। हमारे सहयोगी कुमार सोनू हमारे साथ और अधिक अपडेट के साथ जुड़ चुके हैं। मैं सीधा उन्हीं का रुख कर लेती हूँ। कुमार सोनू, आज कितने सवालों की फेहरिस्त रखी जाएगी, उनसे मैं इसका जवाब लूंगी, लेकिन इससे पहले तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे। FSL दफ्तर दिल्ली में तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। यहां पर आफताब को आज एक बार फिर लाया जाएगा। आपको बता दें, पहले दिन करीब साढ़े आठ घंटे तक आफताब से सवाल जवाब हुए थे, दूसरे दिन आठ घंटे और तीसरे दिन तीन घंटे ही पॉलीग्राफी टेस्ट किया जा चुका है। कुमार सोनू हमारे साथ जुड़ चुका है, हमारे सहयोगी FSL दफ्तर से ही इस वक्त वो वहीं पर मौजूद हैं। कुमार, कब तक आफताब को यहां पर लेकर आया जाएगा? क्या पुलिस की टीम उन्हें लेकर पहुंच चुकी है और कितनी देर में ये पॉलीग्राफी आज शुरू होगा?
देखिए, आफताब को दिल्ली पुलिस की टीम तिहाड़ जेल से FSL लेकर पहुंच चुकी है। तकरीबन 10 मिनट पहले FSL की टीम FSL पहुंची है। दिल्ली पुलिस की टीम एक जेल वैन में उसको लाया गया है, क्योंकि आफताब को दिल्ली की कोर्ट ने न्यायिक हिरासत में भेज दिया था और न्यायिक हिरासत से FSL आने की परमिशन जो है वो ली गई थी, जिसमें कोर्ट ने आदेश किया था कि 28 नवंबर, 29 नवंबर और 5 दिसंबर ये तीन दिन जो है आफताब को FSL में डायरेक्टर के सामने पेश करना है। दरअसल आज और कल माना जा रहा है कि पॉलीग्राफ होगा, क्योंकि आज तो पॉलीग्राफ है ही और कल भी पॉलीग्राफ का ही सेशन हो सकता है। लेकिन जो 5 दिसंबर है वो नार्को टेस्ट की डेट मानी जा रही है, क्योंकि 5 दिसंबर को सोमवार है और अंबेडकर अस्पताल में ये नियम है कि जो नार्को टेस्ट है वो सिर्फ सोमवार को होता है। तो ऐसे में 5 दिसंबर को श्रद्धा हत्याकांड मामले में आफताब का नार्को टेस्ट हो सकता है दिल्ली की दिल्ली के अंबेडकर अस्पताल में। जी
कुमार सोनू, एक बात बताइए कि अब तक जो भी पॉलीग्राफी टेस्ट हुए हैं उसमें वो कौन से इश्यूज रहे हैं पुलिस के साथ कि उनको लगातार एक बार फिर से पॉलीग्राफी टेस्ट करवाना पड़ रहा है, कहां पर दिक्कत आ रही है?
देखिए अमित, मैं आपको बताऊं कि जो आफताब है उसकी तबीयत खराब है। दरअसल मंगलवार को पहली बार जो है आफताब का पॉलीग्राफ टेस्ट होना था, उस दिन उसे लेकर आई थी दिल्ली पुलिस, लेकिन बुधवार को नहीं लेकर आई क्योंकि बुधवार को आफताब ने बुखार होने की शिकायत की थी। उसके बाद बुधवार को नहीं लाया गया, लेकिन गुरुवार को जब यहां पर लाया गया तो टेस्ट हुआ और उसके बाद शुक्रवार को जब लाया गया तो उसने एक बार फिर फीवर होने की शिकायत की थी। हालांकि उसका जो इंटरेक्शन है FSL की टीम ने वो जरूर किया था, लेकिन पॉलीग्राफ टेस्ट पूरी तरीके से कंडक्ट नहीं हो पाया था क्योंकि उसकी उसकी बॉडी का टेम्परेचर जो है वो बढ़ा हुआ था बुखार के चलते, जिसके चलते उसके जो पैरामीटर्स होते हैं पॉलीग्राफ टेस्ट करने से पहले जो चेक किए जाते हैं वो कंप्लीट नहीं हो पाए थे, जिसके चलते पॉलीग्राफ टेस्ट पूरी तरीके से कंडक्ट नहीं हो पाया था। तो आज जो है पॉलीग्राफ टेस्ट कंडक्ट होना है, जेल से लेकर आई है दिल्ली पुलिस की टीम।
जी
दरअसल जेल नंबर चार में जो है वो रखा, वहां पर रखा गया है आफताब को।
बिल्कुल कुमार सोनू, आप बने रहिएगा और आज ये देखना भी होगा कि आज पुलिस की ओर से कौन कौन से सवाल रखे जाएंगे आफताब के सामने। हालांकि मुख्य सवाल यही होगा कि श्रद्धा का सिर जो अभी तक बरामद नहीं हुआ है वो कहां। इधर श्रद्धा मर्डर केस में अब जांच का दायरा गुजरात तक पहुंच चुका है। गुजरात पुलिस ने सूरत में वसई के एक ड्रग्स पैडलर को गिरफ्तार किया है, जो आफताब को ड्रग्स पैडलिंग के कारोबार से कनेक्ट कनेक्टेड बताया जा रहा है।
अब ड्रग्स पैडलर फैजल मोमिन वसई का रहने वाला है, जो कुछ दिन से सूरत में छिपा हुआ था। ऐसे में फैजल मोमिन की कॉल रिकॉर्ड को क्राइम ब्रांच खंगाल रही है ताकि आफताब के ड्रग एंगल को अब सामने लाया जा सके। तो ये बड़ी खबर आ रही है सामने कि फैजल मोमिन जो कि एक ड्रग पेडलर है, उसके साथ आफताब के लिंक निकलकर सामने आ रहे हैं। अब पुलिस इसको लेकर छानबीन कर रही है।
तो इधर आफताब के गुनाहों की तलाश में पिछले कई दिनों से दिल्ली पुलिस की टीम वसई में है और आफताब की पुरानी हिस्ट्री को खंगाल रही है। वहीं भायंदर की खाड़ी में श्रद्धा के मोबाइल की तलाश की गई। गोताखोरों की स्पेशल टीम ने समंदर के अंदर छानबीन की, लेकिन रेत काफी होने के चलते सफलता नहीं मिल पाई है।
और ऐसे में अब भयंदर में समंदर के अंदर चलाया जा रहा सर्च ऑपरेशन भी खत्म कर दिया गया है। india tv संवाददाता राजीव सिंह ने सर्च ऑपरेशन के दौरान वहां से एक रिपोर्ट भेजी, आपको दिखाते हैं।
दिल्ली पुलिस ने अरब सागर का हिस्सा कहे जाने वाले भाईंदर की खाड़ी में एक सर्च ऑपरेशन चलाया था। श्रद्धा के मोबाइल फोन को आफताब ने वहां फेंका था, लेकिन इस सर्च ऑपरेशन को जिसने अरेंज कराया, जिन लोगों ने जिसने मैन पावर वहां पर पूरा अरेंज कराया था, वो शख्स हमारे साथ में है। सर, ये बताइए कि किसने अप्रोच किया था आपसे? मानिकपुर पुलिस ने, दिल्ली पुलिस ने, कितने लोगों को अरेंज किया आपने, क्या क्या व्यवस्था की थी?
मुझे मीडिया वालों ने किया था। मीडिया वालों को बोला कि मैं अपने है तो उनको मैं मैनेज करके दिया था, वो लोग गए थे। तो जाके वो लोग ने देखा तो वहाँ पे कुछ ऊपर ऊपर से मिल ढूंढ के, क्योंकि ये तो इसका है समुद्र का भाव ज़्यादा है ना, उसके लिए पानी क्लीन नहीं, इसलिए कुछ मिला नहीं। जो भी मिलेगा उसका तो दो तीन दिन के बाद में मिल सकता है क्लीन।
आप आपने कितने लोगों को भेजा था, क्या क्या सुविधा लेकर भेजा था, कितने समय तक वहां पर सर्च किया गया और पानी के मतलब कितना डीप है, कितना गहरा है, बालू है, कीचड़ है, अंदर क्या स्थिति है?
वहाँ पे कीचड़ नहीं, वालू है वहाँ पे। कैसा वालू है तो वो कैसा ऊपर डेली डेली बढ़ता जाती है वालू, उसमें ये नहीं हो सकता कि वहाँ पे मिले आज आज का चीज़ कल तो एक डेढ़ फुट अंदर भी जा सकती है। ऊपर के वालू निकाले बगैर नहीं निकाल सकते हो।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।